त्योहारी मौसम में बिहार आने वाले विमान किराए में आंशिक कमी से यात्रियों को राहत मिली है। हवाई किराए में ये कमी मुंबई, दिल्ली से पटना या दरभंगा आने वाले विमानों में दिख रही है। दिवाली से छठ के बीच दिल्ली पटना मार्ग पर जहां तीन से चार हजार रुपए की कमी आई है, तो वहीं दिल्ली दरभंगा मार्ग पर पहले की अपेक्षा चार से छह हजार रुपए तक की कमी की गई है। दिवाली से पहले पटना आने वाले विमानों के किराए में एक से डेढ़ हजार की कमी देखी जा रही है, जबकि दरभंगा आने वाले विमानों के किराए में तीन से चार हजार की कमी से राहत मिली है। किराए में कमी की जानकारी के बाद इसका असर टिकटों की बुकिंग पर भी देखा जा रहा है। हालांकि अभी बेंगलुरु पटना मार्ग पर विमान किराए में कोई खास कमी नहीं की गई है। छठ के बाद भी इन दोनों एयरपोर्ट से उड़ान भरने वाले विमानों का किराया काफी महंगा है। अगले एक पखवाड़े तक दरभंगा और पटना से दिल्ली या मुंबई जाने के दौरान विमान किराए पहले की अपेक्षा काफी कम हुआ है। पटना से दिल्ली के लिए चार से पाँच हजार में टिकटें उपलब्ध हैं। वहीं पटना से मुंबई जाने का किराया सड़सठ सौ से लेकर आठ हजार के बीच है। हालांकि छठ के तुरंत बाद पटना व दरभंगा से उड़ान भरने वाले विमानों के किराए में कमी और उम्मीद हवाई यात्रियों को है। हालांकि छठ के बाद तुरंत पटना व दरभंगा से उड़ान भरने वाले विमानों के किराए में कमी की उम्मीद हवाई यात्रियों को है। बता दें कि जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने पर्व त्योहारों में दरभंगा एयरपोर्ट से जुड़े विमानों के किरायों का मामला उठाया था। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा था कि एएआई से अनुरोध है, दरभंगा एयरपोर्ट से लग रहे हवाई किराए पर पुनर्विचार करें और त्योहार के दिन के लिए हवाई किराए की अधिकतम सीमा निर्धारित करें। बेलगाम हवाई किराए में कमी और पटना, गया व दरभंगा एयरपोर्ट के विकास को लेकर उन्होंने पिछले दिनों नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से मुलाकात भी की थी। बिहार से जुड़े विमानों में लगातार बढ़ रहे विमान किराए की समस्या को मीडिया ने भी प्रमुखता से उठाया था। विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं के बीच बढ़ते किराए को लेकर काफी बयानबाजी भी हुई थी। विमानन कंपनियों की ओर से इसमें कमी की गई है, जिससे यात्रियों को थोड़ी राहत मिली है। एक बार फिर से बता दें कि त्योहारी मौसम में बिहार आने वाले विमान किराए में आंशिक कमी से यात्रियों को राहत मिली है। हवाई किराए में ये कमी मुंबई, दिल्ली से पटना या दरभंगा आने वाले विमानों में दिख रही है। दिवाली से छठ के बीच दिल्ली पटना मार्ग पर जहां तीन से चार हजार रुपए की कमी आई है, तो वहीं दिल्ली दरभंगा मार्ग पर पहले की अपेक्षा चार से छह हजार रुपए तक की कमी की गई है। दिवाली से पहले पटना आने वाले विमानों के किराए में एक से डेढ़ हजार की कमी देखी जा रही है, जबकि दरभंगा आने वाले विमानों के किराए में तीन से लेकर चार हजार रुपए की कमी से राहत मिली है। किराए में कमी की जानकारी के बाद इसका असर टिकटों की बुकिंग पर भी देखा जा रहा है। हालांकि अभी बेंगलुरु पटना मार्ग पर विमान किराए में कोई खास कमी नहीं की गई है। छठ के बाद भी इन दोनों एयरपोर्ट से उड़ान भरने वाले विमानों का किराया काफी महंगा है।